हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाऊंगी ये जो snake plant है, इस प्लांट को मदर प्लांट से बेबी प्लांट को कैसे हम अलग करके नए प्लांट बना सकते हैं। और ये बहुत ही एक हार्डी प्लांट है, ये 24 आवर्स ऑक्सीजन रिलीज़ करता है। और मेरे पास snake plant बहुत सारे हैं फ्रेंड्स। और इस प्लांट जिस पॉट में था, देखिए इस मिट्टी के पॉट में था और ये पॉट टूट गया है। तो अब मुझे एक अलग से पॉट में इस प्लांट को लगाना है। और दो बेबी प्लांट को मैं इस मदर प्लांट से सेपरेट करके मैं दो अलग-अलग पॉट में लगाऊंगी। और ये मदर प्लांट है, ये प्लांट लगाई थी और साइड में ऐसे साइड में से कितने सारे बेबी प्लांट निकल आए हैं। एक प्लांट हम लगाते हैं तो साइड में से ऐसे कई बेबी प्लांट निकल आते हैं। तो अब एक लगाई थी तो कितने सारे मेरे पास अब हो गया है। और ये दो पॉट में मैं लगाऊंगी। और ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए मैं दो ठिकरी नीचे ठिकरी डाल के रखा है और ऊपर थोड़ा सैंड भी डाल रही हूँ। और इससे ड्रेनेज बहुत अच्छा बनता है, बहुत ही आसानी से पानी पॉट में रुकता नहीं, ड्रेन आउट हो जाता है। और मैं अब मदर प्लांट से दो बेबी प्लांट को मैं सेपरेट कर लेती हूँ। ओके, तो दो बेबी प्लांट को मैं मदर प्लांट से सेपरेट कर लिया है। अब मैं ये दो बेबी प्लांट को लगाऊंगी। और मदर प्लांट के साथ अभी भी तीन चार बेबी प्लांट हैं, लेकिन वो सब प्लांट को मैं सेपरेट नहीं करूँगी। मदर प्लांट के साथ ही मैं एक दूसरे पॉट में मैं लगा दूँगी। ठीक है, इस पॉट में मैं लगाऊंगी। और पहले मैं ये दो बेबी प्लांट को मैं लगा लेती हूँ। और मैं जो पॉटिंग मिक्स में जो तैयार किया है, इसमें forty percent garden soil, twenty percent मेरी घर की compost, twenty percent cow dung manure, twenty percent sand और एक मुट्ठी नीम के, थोड़ा सा फंगिसाइड, ये सब मैंने मिक्स किया है। और मेरे सभी प्लांट्स के लिए मैं ऐसे ही पॉटिंग मिक्स रेडी करती हूँ। और इसमें मैं कोकोपीट यूज़ किया नहीं है, क्योंकि snake plant को ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती नहीं है। मैं कोकोपीट उन सब प्लांट्स में, उन सब प्लांट्स के लिए मैं मिक्स करती हूँ, पॉटिंग मिक्स में मैं मिक्स करती हूँ जिन सब प्लांट्स को, जिन प्लांट्स को थोड़ा मॉइस्चर लाइक होता है। और हैंगिंग प्लांटर में मैं ज़्यादा कोकोपीट यूज़ करती हूँ।
और ये प्लांट इतना अच्छा है, इतना हार्डी प्लांट है, हम हफ़्ते में एक बार, दस दिन में एक बार भी पानी देंगे तो भी ये प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। और इस प्लांट को हम इंडोर भी रख सकते हैं, बाहर भी रख सकते हैं, क्योंकि मैंने बाहर भी रखा है, इंडोर भी रखा है, दोनों जगह पे ही ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है। लेकिन इंडोर जब हम रखते हैं रखते हैं किसी भी प्लांट को तो हफ़्ते में एक बार ज़रूर प्लांट्स को बाहर रखना चाहिए सनलाइट ताकि सनलाइट मिले, ठीक है। और फ्रेंड्स, मैं ये दो बेबी प्लांट को मैंने लगा लिया है और मुझे बहुत पसंद है ये येलो बॉर्डर वाला जो snake plant होता है, ये डॉ वैरायटी के हैं। ऐसे ही जो लॉन्ग वैरायटी के होते हैं जिसका लिप्स बड़ा थोड़ा लॉन्ग होता है, वो भी प्लांट हमें बहुत पसंद है। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो मदर प्लांट होता है तो मदर प्लांट से नीचे से ऐसे स्टेम, ऐसे ये ऑरेंज कलर के ये स्टेम को हॉरिजॉन्टली चलता है और ऊपर से एक एक बेबी प्लांट ऐसे निकल आते हैं और इसको ही हम सेपरेट करके, कट करके हम नए प्लांट बना सकते हैं। ऐसे मैंने सेपरेट किया है। अब इस मदर प्लांट को मैं स्पॉट में लगाने के बाद और जगह को क्लीन करके आपसे मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने लगा लिया है। अब देखिए कितना सुंदर लग रहा है। मेरे पास अब दो snake plant के दो नए प्लांट, दो पॉट्स रेडी हुआ है। मेरे पास बहुत सारे हैं और भी दो ऐड हो गया है। और अब मैं पानी दे रही हूँ और इस प्लांट को मैं यहीं पे ही रखूँगी। और किसी भी प्लांट को हम रिपोर्ट करते हैं तो दो चार दिन ऐसे शेड में रखना चाहिए, उसके बाद धूप दिखाना चाहिए। अब दोबारा मैं तभी पानी दूँगी जब सॉइल ऊपर से मुझे ड्राई दिखेगा। और फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाती हूँ जब मैंने लीफ से प्रोपोगेट किया था और वो वीडियो भी मैंने अपलोड किया था, आपसे शेयर किया था। और देखिए आज मैं दिखाती हूँ। तो इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। और मैं पानी डाल के रखा था और ये थोड़ा ताकि अच्छे से निकल सकूँ मैं, तो मैं अब दिखाती हूँ फ्रेंड्स, देखते हैं। और देखिए देखिए रूट्स भी निकल आए हैं फ्रेंड्स और दो बेबी प्लांट भी निकल आए हैं। देखा कितना आसान है इस प्लांट को लगाना, लिप्स को कट करके कैसे हम नए प्लांट बना सकते हैं। और जो मैं पॉटिंग मिक्स बनाई थी इसमें एक पार्ट सैंड एक पार्ट सॉइल, बस यही मैं मिक्स किया था। और ये भी ग्रो हुआ है, रूट्स भी निकल आया है और एक बेबी प्लांट भी निकल आया था, लेकिन वो टूट गया। कोई बात नहीं, मैं बाद में लगा दूँगी ये प्लांट को फिर से, इस लिप्स को।
और मैं पानी से वॉश करके आपको दिखाती हूँ, आपको अच्छे से दिखाई देगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो वाइट कलर का दिख रहा है, ये बेबी प्लांट है। तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं दो तरीका ही आपको दिखाया है कैसे हम प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, जो नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, bye.